है नमस्ते प्रणाम कैसे हैं आप सब आसा करते हूं कि आप सब अच्छे होंगे और आप देखोगे तो आप भी बनाए बगार नहीं रहोगे तो चलिए बनाते हैं यह हैं तर्वूज के चिकल तो इन चिकल से मैं बनाऊंगी आज एक रेशिपी और आप बने रहें गाइस वीडियो में अब है कि मैं अब आपको दिखाऊंगी कि मैं इन से क्या बनाने जा रही हो तो पहले मैं इनको चील लेती हूं यह नीचे का चिल का जो इसको निकालना है गाइस तो अभी मैं चील लेती हूं पर दिखाती हूं आपको देखिए गाइस तरीकी से छील लए हैं सारे चील चाहिए हैं अच्छे से इनको चील ला है चले चील लिए फिर आपको दिखाते हैं देखिए गाइस चील सारे च्रिज हम आपको धिख में बग्ल Vaobt लло तेटागा पर…. आप tunnel अच्छे से आप इनको क्या करना है या तो आप चोटे-चोटे टुकड़े करके इनको आप मिक्सी में पीछ सकते हैं और नहीं तो आप इनको गेट करने वाली हूं क्योंकि अगर आप पीछ लेंगे तो एकदम बरीक हो जाता है तो उसमें दानेदार हल्वा नहीं बनता है ग इसे कर रहे हूं ग्रेट तो देखिए मैंने रही है मैं करूंगा मेडियम से ग्रेट चले गाइस करते हैं धिशा इस तरीके से मैं ऐसे ग्रेट कर दून अधों है चलीआज गए ये कर लेते हैं सारा आज तो क्यों हो गया है गईज और हम मैने रड़ दिया कढ़ाई ॐτο है तोर कड़ाई में गईस इसे डाल देते हैं कि इसमें पानी ज्यादा होता है इस मैंने अभी आप Feyич कर लग दिया तो इसमें पानी आपको देख रहा हो चलिए आपको दिखाते रहेंगे बीज-बीज में दिखिए गाइस पानी बिल्कुछ सूख गया है और मैंने ग्रेट किया है इसलिए दाने दार आपको दिख रहा है मैं अभी इसमें कुछ भी और एस कुछ भी इसमें अट नहीं किया है तो काइस अब डाल देते हैं यह सु राम सुगर है अब अगर मेरा ज्यादा खाते हैं या कम खाते उसके साफ से कम ज्यादा कर सकते हैं देखिए गाइस मैंने कुछ एक किसमिस और यह पदाम काजू कटकर रखें थोड़े से मैंने काजू यह साबूत रखें देखिए दोधीश करके अब इनको मैं पहले तो दौश्ट कर लोगी तो चलिए करते हैं रोस्त इदर बंडा है हमारा हल्वा तो उसे गयस पर मैंने रख दिया है दोनों साथ साथ मैंने करते हैं देखिए गाइस गी बैने देशी लगा दिया है पैन में और अब इसमें गयर सोन करते हैं ज Для कुपा दालते हैं है पहले बदाए और कासू चाहिए चाहर और काजु साथाय है त optimistic का लिए अधे करपए अगर आप इन्हें फोल्ट सहुंता है तो इतना सवांद प्रश i कुछी क्रेंची कितने स्वादिस लगता है तो अगर आप ऐसे नहीं डालते हैं तो एक बार ऐसे जरूर से डाल कर देखना कर देखने और अब बीच में डालें और आप बने देखे वीडियो में दिखाऊंगे आपको कि मैं आज हलुआ कैसे बना रही हूं वाटर मेलन का चले गए रोस करते हैं फिर दिखाते हैं आपको गाइज अब यह डाल देतें किसमिस इन्हें बाद में डालें गाइज क्योंकि यह ज्यादा रोस करने जी रूख नहीं होगी है तो हलका सा रोस करना होता है पाकिसाद रोस हो गए है देखिए गाइज ड्राइफ प्रोट्स हमने निकाल लिए हैं रोस हो गए है और अब गाइज में डालती हूं यह दो चम्मच बेसन है इसे भून लोगी मैं और इसी टाम डालोंगी गाइज में यह दो चम्मच सोजी जीज़गे में यह दो स्कून उल इस सद्फ़स में एक जुछ नि 말씀 होसरे माइज यह दो सद्फ़स तो भूब दो ब्हूंस इन यह दो सोय प्रच tentang डाल हuit उवां रता है एध बबन नोग से सैन सचाहिए जड़ाएं तो इसमीन चेसी दाल से स्थ टो आता है तो एंदुई दाल जालने थे ऱल लाइक बहुत हिना बुछ हुआ तली हैं मिल आपक फैस quietly बंटें आप जो हलवा है इसमें डाल देते हैं अब इसे कल देते हैं तुमें मिक्स अब देखिए अब यह मैंने ले लिया है कि मार्किर का है तो इसे रोज करना ज़रूरी होता है जले रोज कर लेते हैं अब यह यह जाल देते हैं और आप कर लेते हैं इसमें मिक्स काईज हल्बा बनका रेडी है और अब दाल देते हैं एक मेन इंग्रीडियन्स है यह है हरी लाची पाउडर इसे बहुत जरूरी है डालना गाइज और अगर आप पसंद नहीं करते हैं तो आप इसकी जगा केसा भी डाल सकते हैं या गुला आपको सर्फ करके मैं दिखाती हूं आप डाल देते हैं ट्राइफ्रोट्स चलिए अब दाल देते हैं देखिए गाइज बताएए आपको यह हल्वा कैसा लग रहा है देखिए लग रहा है ना बड़ा टेंटिंग इतना स्वादश की बस्मन कर रहा है अभी चाय बनाओ च सब लोग खाएंगे फिर और इस रेसिपी को जरू से टाय करना देखिए गाइज बताएज बाटरमेलन की चिक्किल से बनाय हुआ हल्वा आपको कैसा लग रहा है गाइज इतना स्वादश लग रहा है देखने से ही कि पास मन भर के खा जाओ इस रेसिपी को जरू से टाय क अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें कमेंट जरू से क्या करें गाइज और वीडियो से भी जरू से करें एक लाइक जरू करना गाइज और मिलते हैं नहीं वीडियो में तब तक कि लिए बाई टेक क्यार एंजै माता दी